जिन भाई बहनों को डायबिटीज हो गई है, यानी जिसको शुगर बोलते हैं, इस वीडियो को एंड तक देख लेना। कसम से आज जो चार चीज़ें आपको बता रहा हूँ, इनमें से कोई एक चीज़ रोज़ाना खाना शुरू कर दोगे ना, आपको ना तो इंसुलिन का इंजेक्शन लेने की आवश्यकता पड़ेगी, ना ही कोई टैबलेट लेने की आवश्यकता पड़ेगी। ये ब्लड शुगर धीरे धीरे रिवर्स होती जाएगी और जितना आपकी बॉडी में ब्लड शुगर होना चाहिए उतना संतुलित हो जाएगा। ध्यान रखिए, बॉडी में ब्लड शुगर का होना भी ज़रूरी होता है, इसका एक लेवल होता है। अगर ये डाउन चली गई तो आपको प्रॉब्लम होगी, अगर ये अप चली गई तो आपको प्रॉब्लम होगी। इसलिए इसका एक लेवल होना चाहिए, क्योंकि ब्लड शुगर होना भी ज़रूरी है आपकी बॉडी को ऊर्जा देने के लिए, हड्डियों को ताकत देने के लिए, मांसपेशियों को ताकत देने के लिए। ध्यान रखिए, इसलिए ब्लड शुगर का होना ज़रूरी है। ब्लड में ये सारी जो चीज़ें होती है ना, ब्लड के लिए इम्पोर्टेंट होती हैं, कुल मिला के बात ये है। तो मैं मुद्दे पे आता हूँ, वो चार चीज़ें जो आपके लिए अमृत के समान होती हैं डायबिटीज़ में। ये इसको चाहे घरेलू नुस्खा समझ लीजिए, चाहे इसको एक दवा मान लीजिए, और एक बेहतर दवा जो आपके लिए बहुत अच्छा काम करेगी। चार चीज़ें आपके लिए अवश्य रिकमेंड करूँगा, सौ परसेंट रिकमेंड करूँगा। पहली चीज़, अमरूद के पत्ते जो होते हैं। भाई साहब, मैंने आज से करीब आठ महीने पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें कि मैंने अमरूद के पत्ते बताए थे डायबिटीज़ के लिए। मैंने वो वीडियो बना के छोड़ दी और उस वो वीडियो वायरल हो गई। और उस वीडियो के माध्यम से जो लोग उस नियम पर अमल रहे, उस चीज़ को लिया, अमरूद के पत्ते को लिया, आज वही लोग कमेंट कर रहे हैं वीडियो के नीचे कि सर क्या नुस्खा बताया है, हमारी जो ब्लड शुगर 300 अबव रहती थी, ढाई सौ तीन सौ से ऊपर रहती थी, आज वो लेवल पर आ गई है, डेढ़ सौ से नीचे आ गई है। ध्यान रखिए। तो अगर आप भी ऐसा चाहते हैं ना, अमरूद के पत्ते का सेवन करना शुरू कर दीजिए। किस प्रकार लेना है, देखिए पांच पत्ते, आप एक काम करना, पांच पत्ते धोकर और सुबह खाली पेट इनको खाली चबा लेना है और सटक जाना है। या फिर चार पांच पत्तों की चाय, पानी में पत्ते डाल देने, उबाल लेना है अच्छे से, जब तक कि आपका एक गिलास का पानी आधा नहीं रह जाए तब तक उबाल मारना है। पत्ते का पूरा अर्क पानी में आ जाएगा, उस पानी को पीना है, यानी वो काढ़ा भी बन जाएगा और वो चाय की जगह आपको इस्तेमाल करना है। ध्यान रखिए, आपको इतना बेहतर फ़ायदा होगा। इसको रोज़ाना पीना शुरू कर दीजिए, रोज़ाना, आपको कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। लेकिन देखिए, मैंने इतने फ़ायदे इसको बताए हैं अमरूद के पत्ते को लेकर। अब काफ़ी लोग नए आए हैं तो उनको पता नहीं होगा कि मैंने पहले भी कई वीडियो बना चुका हूँ। अगर आप नए आए हैं पेज पर तो अवश्य अमरूद के पत्ते का सेवन करना शुरू कर देना, आप देखना कितना कमाल होता है। और देखिए, चावल हुआ और जो कार्बोहाइड्रेट वाली चीज़ होती है, आलू हुआ, इनको बिल्कुल कम कर दीजिएगा, ठीक है। गेहूं की रोटी खाते हैं तो चौकर युक्त आटे की रोटी खाना शुरू कर दीजिएगा, उसको छान कर मत खाइएगा, आपको बेनिफिट मिलेगा, ध्यान रखिए। अब दूसरा नुस्खा भी समझ लीजिए। देखिए, दूसरा नुस्खा होता है दालचीनी का काढ़ा। भाई साहब, दालचीनी के का भी जो मुझे फीडबैक मिला है ना, बहुत बढ़िया मिला है। आप दालचीनी का काढ़ा कैसे बनाएं, देखिए, एक गिलास पानी लें, उसमें करीब एक चम्मच अगर वयस्क हैं, अगर कम उम्र है आपकी तो आप आधा चम्मच ले सकते हैं। वो आपको सीधा पानी में डाल देनी है और उस पानी को उबाल मारना, अच्छे से खदकाना है जब तक एक गिलास का पानी या तो थ्री फोर्थ रह जाए या फिर आधा रह जाए, तब तक उबाल मारना है और उस काढ़े को पीना है सुबह खाली पेट। देखना धीरे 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 एक तो इससे पाचन सुधर जाएगा आपका, बिल्कुल डाइजेशन एकदम बढ़िया हो जाएगा, आपके शरीर में ग्लूकोज की मात्रा कंप्लीट रहेगी, संतुलित रहेगी, ब्लड शुगर संतुलित रहेगा, ध्यान रखिए। ये दूसरा नुस्खा है, पहला नुस्खा कर लेना या फिर ये दूसरा नुस्खा कर लेना, रोजाना करना है, एक भी दिन मिस मत कर देना इसमें, और सुबह के समय करना है खाली पेट, ध्यान रखना है। चाय को अवॉइड कर देना, चाय की जगह ये चीज़ पीना है आपको। तीसरा जो तरीका होता है, अगर आपको आंवला मिल जाए कहीं, कच्चा आंवला आ जाते हैं ना, कच्चे आंवले, ये कच्चा आंवला सौ बीमारियों का इलाज होता है, देख लीजिए। ये बालों से लेकर ना पैर के नाखून तक के लिए एक आंवला पर्याप्त होता है और diabetes में तो बहुत बढ़िया काम करता है, ध्यान रखिए। इंसुलिन का इंजेक्शन जो होता है ना, उसको भी आपको लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हालांकि जितने भी मैंने पहले भी बताए ना, उनमें आपको धीरे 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 आपका जो इंसुलिन हार्मोन है वो रिलीज होने लगेगा आपकी बॉडी में, पेनक्रियाज आपके अच्छे से काम करने लगेगी, ठीक है। आपकी diabetes रिवर्स होने का पूरा पूरा चांस होता है, इसमें कंट्रोल रहने का चांस होता है। तो इसलिए आप रोज़ दो, मतलब सुबह के समय कच्चे आंवले आते हैं, उनका सेवन करना स्टार्ट कर दीजिए सुबह की सुबह। आपको खाली पेट लेना है। अगर वो नहीं मिलता कच्चा आंवला तो उसकी जगह आप आंवला पाउडर लीजिए, एक चम्मच पाउडर लीजिए और एक गिलास पानी लीजिए, उसके साथ पी जाइए सुबह खाली पेट। रोजाना इस नियम पर कायम रहना, देखना कितना कमाल होता है आपकी बॉडी में। और आखिरी चीज़ जो मैं आपके लिए अवश्य रिकमेंड करूँगा वो होता है कि कहीं भी आपको नीम के पत्ते मिले, नीम के पत्ते, या तो नीम के पत्तों को पानी में उबाल के उनका काढ़ा बनाइए, कुछ पत्तियाँ ले आइए एक मुट्ठी करीब, या फिर आप जैसे कहीं जा रहे हैं वॉक पर सुबह घूमने के लिए, तो सुबह जो पत्ती कौपल होती हैं, कच्ची कच्ची पत्ती होती हैं, उन पत्तियों को चबाना शुरू कर दीजिए। कम से कम दिन की आठ दस पत्ती आपको मतलब सुबह के समय चबानी है, आठ दस पत्ती आपके लिए पर्याप्त है, और उनको सटक जाना है पेट में। ऐसा आप रोज़ करते रहेंगे ना, आपकी स्किन से जुड़े, ब्लड से जुड़े जो भी इन्फेक्शन है, खून में जो कमी है, मतलब आपका बॉडी एकदम प्यूरिफाई हो जाएगा, शरीर की सारी गंदगी बाहर हो जाएगी, ध्यान रखिए। और आपका किडनी अच्छे से काम करेगी। अगर यूटीआई इन्फेक्शन रहता है उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है। diabetes के लिए तो ये बहुत ही बेहतर उपाय होता है। तो ये चार चीज़ों में से कोई एक चीज़ पर अमल रहना, आपकी ज़िंदगी सुधर जाएगी, diabetes रिवर्स होने का पूरा पूरा चांस होता है। वीडियो को इतना कर देना कि आगे शेयर जरूर कर देना उन भाई बहनों तक जिनको नहीं पता, जो अभी अभी जिन्होंने फॉलो किया है पेज, जो कि नए हैं, जिनको पास पेज का कोई इतना पता भी नहीं है, उन तक ये पेज का ये डिटेल है, ये जानकारी पहुंच जाए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।